नमस्कार साथियों, अ, मैं हरीश कुमार काजला, अध्यक्ष aiims नर्सेज यूनियन नई दिल्ली। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि aiims नर्सेज यूनियन 16 दिसंबर से एक अनिश्चितकालीन हड़ताल पे जा रही है। उसमें हमारे बहुत से मुद्दे, हमारे aiims नर्सेज के मुद्दे हैं और हमारे प्रोफेशन को बचाने के बहुत से मुद्दे और हमारी नर्सेज की जो इंडेफिनिट स्ट्राइक है उसमें शामिल है। लेकिन आज का जो मेरा वीडियो संदेश है, मैं उन सभी बेरोजगार नर्सेज साथियों से जो gender discrimination के मुद्दे पर लगातार प्रताड़ित हो रहे हैं और एक अन्याय का सामना कर रहे हैं, उनसे सीधा रूबरू होने को आया हूँ और आप लोगों से खुली बात करने को आया हूँ और कुछ कड़वी और सच्ची बात आप लोगों के सामने करने को आया हूँ। और साथियों, मैं एक घटना के साथ मेरी बात को आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा। बात यह थी कि हमारे कुछ बेरोजगार नर्सेज साथियों ने तय किया, प्लान किया कि हम दिल्ली के जंतर मंतर पर जाएंगे और सरकार के इस काले कानून के खिलाफ वहां जाके हमारा कड़ा प्रतिरोध दर्ज करवाएंगे। और अपनी प्लानिंग के तहत उन लोगों ने एक दिन मुकर्रर किया और लोग जंतर मंतर पे अपने सोशल मीडिया के माध्यम से उन्होंने उसको प्रचारित भी किया और जंतर मंतर पे वो लोग पहुंचे। साथियों, उनकी संख्या केवल 12 लोग थे। वो मैक्सिमम लोग राजस्थान से आए थे, राजस्थान के अलग अलग जगहों से आए थे और उन्हें बड़ी निराशा हाथ लगी। पूरे दिन वो जंतर मंतर पे रहे। बड़े दुखी मन से उन्होंने aiims नर्सेज यूनियन को यानी कि मुझे कॉल किया और उन्हें कहा कि हम आपसे मिलना चाहते हैं क्योंकि आपने हमारे लिए एक लंबी लड़ाई लड़ी है, आपने पॉलिटिकल लड़ाई लड़ी है और आप न्यायिक प्रक्रियाओं के सामने भी आपने निवेदन किया हमारे लिए। हम आपसे मार्गदर्शन चाहते हैं और हम आपसे मिलना चाहते हैं। तो मेरे aiims नर्सेज यूनियन के ऑफिस में आ, आ, मेरे नर्सिंग यूनियन के जनरल सेक्रेटरी मिस्टर फमीर सीके और मुझ मुझसे वो लोग मिले और मैंने देखा कि उनके चेहरे पे बड़े निराशा के भाव थे, वो हताश थे और उन्हें लग रहा था कि उनका भविष्य अंधकार में है और उनका फ्यूचर जो हर एक युवा की सोच होती कि वो सरकारी नौकरी की तरफ जाए, देश की सेवा के लिए काम करे, वो कहीं ना कहीं धूमिल होती हुई नजर आ रही थी। उन्होंने हमारा धन्यवाद ज्ञापित किया कि हम aiims इस देश की केवल एकमात्र ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो हमारे इस gender discrimination के मुद्दे को, 80:20 जो gender Reservation है, इसके मुद्दे को लगातार उठाए हुए आपने हमारे लिए हर संभव प्रयास किया। और हमने भी उनको बोला कि हो सकता है कि हमें शुरुआती तौर पे हमें कहीं से आशातीत परिणाम नहीं मिले हैं, लेकिन हम लगातार आपके मुद्दे को उठाए हुए हैं, वो चाहे पॉलिटिकल लेवल पे हो चाहे न्यायिक प्रक्रियाओं के सामने हो। और हमें शुरुआती दौर में जो सफलता हाथ लगी है न्यायिक प्रक्रियाओं से, हम उस पर काम कर रहे हैं और जल्दी ही जो उच्च स्तरीय जो न्यायिक सेवाएं हैं वहाँ जाके हम दोबारा से निवेदन करेंगे और इस मामले में लगातार हम गंभीर भी हैं और लगे हुए भी हैं। लेकिन साथियों, उन लोगों से बहुत सी चीज़ें हमें सुनने को मिली जो हमें इसका अंदाज़ा भी नहीं था। वो कह रहे थे कि हमारा एजिटेशन है या यूँ कहें कि हम लोगों का जुड़ाव है वो नहीं हो पा रहा है, जो हमें दिख रहा था।
तो हमने भी कहा कि aiims नर्सेज यूनियन ने आपके इस मुद्दे को अपनी डिमांड में महत्वपूर्ण जगह दी है, लगातार आप लोगों के लिए लड़ रहे हैं, लेकिन आप लोगों से जो समर्थन या जो ताकत हमें aiims नर्सेज यूनियन को मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही है। और उन्होंने भी एग्री किया कि सर हमें भी पता है कि हम सब लोग यूनाइट नहीं हो पा रहे हैं, आप हमें मार्गदर्शन दीजिए, आप हमें गाइडेंस दीजिए कि हम जाके हमारे सभी साथियों में एक ताकत का संचार कर सकें, एक ऊर्जा का संचार कर सकें, आप हमें गाइड कीजिए, क्योंकि नहीं तो हमारा भविष्य खराब हो जाएगा। तो साथियों, बड़े लंबे कम से कम डेढ़ दो घंटे की चर्चा के बाद हमने कहा कि हम aiims नर्सेज यूनियन का जो एजिटेशन है या जो स्ट्राइक है उससे पहले हम विभिन्न तरीकों से प्रशासन पे या केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री पे दबाव बनाने की कोशिश करेंगे। और साथियों, हमने इस बार जो aiims प्रशासन है या जो भारत सरकार का स्वास्थ्य मंत्रालय है या मंत्री जी, माननीय मंत्री जी हैं, उन पे लगातार विश्वास किया है और इन्होंने हमारा विश्वास तोड़ने की बार बार कोशिश की है। तो इन सबसे दुखी होकर aiims नर्सेज यूनियन ने इस बार अपने एजिटेशन का मोड बदला है और माननीय प्रधानमंत्री जी को चिट्ठी लिखी है और निवेदन किया है कि वो इस मामले में संज्ञान ले और जो इंडेफिनिट स्ट्राइक है वो जो हम करने की सोच रहे हैं वो ना करनी पड़े। तो इसी बात के फलस्वरूप हमने हमारे जो बेरोजगार साथी हमारे साथ वार्तालाप में उपलब्ध थे उनको कहा कि aiims नर्सेज यूनियन जो एजिटेशन करने जा रही है उसमें short video message, post card campaign, email campaign, ऐसे कई सारे इवेंट करेगी, सीरीज प्रोटेस्ट करेगी। आप भी उनका हिस्सा बने और आप भी शपथ लेके यहाँ से जाएं और दृढ़ निश्चय के साथ जाएं कि हमें हमारे साथियों में जाके एक ऊर्जा का संचार करना है, उनको सभी को जोड़ना है और एक आंदोलन खड़ा करना है। लेकिन साथियों, मैं एक खुली और कड़वी बात आप लोगों के सामने रखना चाहता हूं कि आखिर ये 80-20 का gender Reservation जिससे लोगों का भविष्य बर्बाद हो रहा है, लेकर कौन आया है? ये भारत सरकार का स्वास्थ्य मंत्रालय लेकर आया, उसकी एक सीआईबी बॉडी है वो इसे लेकर आई है। तो इसे खत्म कौन करेगा, इसे हटाएगा कौन? वो भारत सरकार का स्वास्थ्य मंत्रालय हटा सकता है। और हमने माननीय प्रधानमंत्री से भी निवेदन किया है कि वो इसमें संज्ञान लें। वो तभी हटाएंगे जब उन्हें लगेगा कि इसमें कुछ, इस आंदोलन में कुछ हीट है, कुछ पावर है, कुछ जान है। और वो जान साथियों, आप सभी बेरोजगार जो नर्सें साथी उनको एक होना है, एक प्लेटफॉर्म पे आना है, एक ताकत दिखानी है। जब हमारा एजिटेशन होगा, हमारी मंत्रालय स्तर की बातें होंगी, तो आपका जो मुख्य बिंदु है, जो 80-20 का gender discrimination है, उस पर वार्ता तभी ताकतवर तरीके से या स्ट्रॉन्ग रूप से तभी हो पाएगी जब आप एक आंदोलन के रूप में उभरेंगे। नहीं तो साथियों एक आ, सिंपल वार्ता रह सकती है या इसके बारे में हमें समझाया जा सकता है, जो हमें aiims नर्सेज यूनियन को कतई स्वीकार नहीं होगा। तो मैं जो हमने हमारे जो बेरोजगार साथी आए थे उनको जो संदेश दिया था, जो उनको गाइडेंस दिया था, उस पर वो लोग काम भी कर रहे हैं। उन्होंने अपना एक पोस्ट कार्ड कैंपेन भी किया है, बहुत अच्छी तरीके से वो जा रहे हैं। लेकिन मैं आप सभी लोगों से एक चीज बताना चाहता हूं कि सरकार ने ये कानून लेकर आए हैं, सरकार ये पॉलिसी लेकर आई है, सरकार इसे हटाएगी। कैसे हटाएगी, ये सीधी सीधी बात आप अपने जहन में रख लेना और इसे आंदोलन के रूप में लेके जाना है।
आपने अपने क्षेत्रों से माननीय सांसदों का निर्वाचन किया है। अगर हम एक राजस्थान की बात लें तो राजस्थान के अंदर 25 लोग लोकसभा सांसद हैं, 10 लोग राज्यसभा सांसद हैं। आपने इन लोगों के चुनाव में इनका प्रचार किया है, सोशल मीडिया प्रचार किया है, आप लोगों ने इनको वोट देके केंद्र में भेजा है, यहां जाके उन्होंने सरकार बनाई है और सरकार के अंदर किसी को स्वास्थ्य मंत्री भी बनाया है। अगर ये सभी लोग आपके लिए आंदोलित होंगे, आपके मैसेज को माननीय प्रधानमंत्री जी तक पहुंचाएंगे, तभी ये बात बन पाएगी। तो आप सभी लोग अपनी छोटी छोटी टीमें बनाइए, जिलेवार टीम बनाइए और हर एक माननीय सांसद महोदय के घर जाके धरना दे दीजिए, वहां पे बैठ जाइए और उन्हें कहिएगा कि आप हमारा ये मैसेज माननीय नरेंद्र मोदी जी तक पहुंचाएं और इस मामले में संज्ञान लेके इस काले कानून को खत्म करवाएं। अगर वो आपकी चिट्ठी लिख देते हैं तो एक बहुत बड़ा मैसेज जाएगा। अगर वो चिट्ठी नहीं लिखते हैं तो आप उनके दरवाजे पर, घरों पे जहां भी वो जा रहे हैं वहां जाके बैठ जाइए और उन्हें मजबूर कीजिएगा कि aiims नर्सेज यूनियन ने इस मुद्दे को राष्ट्रीय स्तर पर उठाया हुआ है और 16 दिसंबर को वो अनिश्चितकालीन हड़ताल पे जा रही है। इसमें ये मुद्दा मुख्य रूप से उन लोगों ने शामिल किया है। तो आप हमारे साथ दिल्ली चलें, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री से बात करें, माननीय प्रधानमंत्री से बात करें और जब टेबल टॉक होगी इस मुद्दे को लेकर तो इस मुद्दे को खत्म किया जा सकता है। तो साथियों, मैं एक बार पुनः आप लोगों को यह कह रहा हूं कि aiims नर्सेज यूनियन स्ट्राइक पे जा रही है, आपके मुद्दे को शामिल किया है, लेकिन आपके मुद्दे की जान तभी आएगी जब आप सभी लोग यूनाइट रहेंगे, एक झंडे के नीचे आएंगे, ताकत के साथ इस मैसेज को भारत सरकार के हुक्मरानों के कानों तक पहुंचाएंगे, तभी ये बात आपकी जायज मानी जाएगी, ताकत के साथ मानी जाएगी और इसका एक आ, या कहें कि एक रास्ता निकलेगा और हम सफलता की तरफ बढ़ सकते हैं। तो मैं एक बार पुनः कहता हूं कि आप अपनी ताकत लगा दीजिए, aiims नर्सेज यूनियन की इस इंडेफिनिट स्ट्राइक का समर्थन कीजिए, छोटे छोटे वीडियो मैसेज बनाइए, अपनी पोस्ट जो पोस्ट कार्ड कंपेन है उसको चालू कीजिए, aiims नर्सेज यूनियन के द्वारा ईमेल कंपेन जो चलाया जाएगा उसका समर्थन कीजिए और हमारे एजिटेशन, हमारे मूवमेंट का समर्थन कीजिए। तब जो बातें होंगी उसमें आपकी बात में कुछ दम आएगा और चीजें कुछ आगे निकल जाएंगी। तो मैं एक बार सभी बेरोजगार साथी हैं उन सभी साथियों से निवेदन करना चाहता हूं कि साथियों, समय बहुत कम है, दो वीक का ही समय है, आप सब लोग एक हो जाइए, एकजुट हो जाइए और aiims नर्सेज यूनियन के इस इंडेफिनिट स्ट्राइक का समर्थन कीजिए। धन्यवाद।